और दोस्तों कैसे हो? मैं कौस्तुभ है, आप देख रहे हो Kaustubh wifi and Kaustubh wifi channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज का जो वीडियो का टॉपिक है वो है एक रिव्यू। तो कुछ दिन पहले मैं एक लैपटॉप का अनबॉक्सिंग किया था, तो आज के इस वीडियो में हम उस लैपटॉप का ही एक ब्रीफ वीडियो बनाएंगे, मतलब ब्रीफ रिव्यू बनाएंगे। तो वीडियो को ऑब्वियसली शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। एंड हमेशा की तरह हम एक बात कहेंगे, आप मेरे चैनल में नहीं हुए तो अभी का भी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं हर दिन ऐसा ही टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। एंड अगर इन फ्यूचर ऐसे ही टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियो पाना चाहते हो तो ऑब्वियसली साइड में जो घंटी वाला बटन है उसको भी दबा दीजिए, क्योंकि मैं जब भी कोई भी वीडियो अपलोड करूंगा तो सबसे पहले आपके पास ही वीडियो पहुंच जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए। ऑलराइट गाइस, welcome back. दोस्तों यहाँ पे उस लैपटॉप है, तो पहले अगर वो वीडियो आपने देखे हो तो ऑब्वियसली इसको आपने पहचानते हो। तो अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा तो इस वीडियो को खत्म होने के बाद वो वीडियो भी आप चेकआउट कर सकते हो। एंड ऑब्वियसली नीचे में इस लैपटॉप का लिंक मैं दे दूंगा, तो वहाँ से आप खरीद सकते हो। तो ऑब्वियसली इस लैपटॉप का जो सबसे अच्छा जो मुझे लगा है वो है इस लैपटॉप का फिंगरप्रिंट सेंसर, बहुत ही फास्ट है। एंड इसका जो ख़राब मुझे लगा है वो है वेब कैम। वेब कैम बहुत ही घटिया है। तो जस्ट इस वीडियो को मैं बड़ा नहीं करूँगा, जस्ट एक ओवरव्यू दे दूंगा, लेकिन full review रहेगा, क्या क्या खराब है क्या क्या अच्छा है इस लैपटॉप में। तो इस लैपटॉप को जो अच्छा मुझे लगा है वो है इसका हार्ड डिस्क एंड इसका एस एस डी। तो इसका जो बूटिंग टाइम है बहुत ही लेस है, 9 से 10 सेकेंड लगता है इसको बूट करने में, जो बहुत ही अच्छा है। एंड सबसे अच्छा जो मुझे लगा है वो है इसका lightweight. ये लैपटॉप बहुत ही lightweight है। तो पिछले वाला वीडियो में मैं यही बताया था कि ये लैपटॉप जो है वो बहुत ही lightweight है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो मैं एक हाथ से इसको उठा लिया, तो ऑब्वियसली लैपटॉप बहुत ही lightweight है। एंड इसके बाद अगर बात करें इसका कूलिंग, तो कूलिंग ऑब्वियसली इसका बहुत ही अच्छा है, क्योंकि यहाँ पे एक कूलर है, मतलब फैन है, यहाँ पे आप देख पा रहे हो। ये है इनलेट के लिए, मतलब एयर को अंदर लेके जाएगा, एंड ये है आउटलेट, यहाँ से एयर को बाहर लेके जाएगा, मतलब जो हॉट एयर होगा वो बाहर फेंक देगा। तो ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा है। एंड इसमें जो सबसे अच्छा जो मुझे लगा है वो है टाइप सी केबल। तो यहाँ पे टाइप सी केबल है, यहाँ पे आप देख पा रहे हो, जो कि बहुत ही अच्छा है। एंड यहाँ पे है एक H D M I cable जो बहुत ही अच्छा लगा है मुझे। कोई भी एक्सटर्नल डिस्प्ले को अगर आप कनेक्ट करना चाहते हो वो भी बहुत ही अच्छा है। एंड इसमें जो 3.2 जो यू एस बी दिया गया है बहुत ही अच्छा है, लेकिन मुझे ड्रॉबैक लगा है सभी पोर्ट यू एस बी 3.0 नहीं है, तो यहाँ पे 2.0 है, जो मुझे बहुत ही ख़राब लगा है। तो asus वालों अगर ये वीडियो आप देख रहे हो तो ऑब्वियसली इस लैपटॉप में 3.0 देना चाहिए था, क्योंकि अभी के टाइम में जो भी लैपटॉप आ रहा है इसी प्राइस रेंज में सभी में 3.0 अवेलेबल है। एंड इसके बाद अगर बात करें इसका जो कीबोर्ड, तो कीबोर्ड भी वो बहुत ही अच्छा है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो इसका साउंड उतना ज़्यादा नहीं है, तो मैं अभी म्यूट हो जाता हूँ। एंड यहाँ पे कीबोर्ड का जो टाइपिंग साउंड है तो वो आपको सुनाता हूँ।
बहुत ही लो साउंड करता है, नॉइस इतना ज़्यादा नहीं है। एंड यहाँ पे जो सबसे अच्छा मुझे लगा है, यहाँ पे जो फंक्शन की है इसमें एक साथ सब कुछ दे दिया, क्योंकि ये हाफ कीबोर्ड है, फुल कीबोर्ड नहीं है, क्योंकि यहाँ पे नंबरिंग पैड जो होता है वो यहाँ पे नहीं है। ये ड्रॉबैक भी है, लेकिन जो भी यूज़र कॉम्पैक्ट laptop को यूज़ करना चाहता है, यूज़ करने को अच्छा लगता है, तो उसके लिए ये laptop बेटर है। एंड इसका अगर बैटरी क्वालिटी के ऊपर बात करें, मतलब बैटरी का जो प्लेबैक टाइम है उसके ऊपर बात करें, तो डेली यूजेज में अगर आप नेट सर्फिंग करते हो तो उस टाइम बैटरी जल्दी डिक्रीज होगा ही। तो इसमें कोई भी रॉकेट साइंस तो नहीं है। अगर आप नेट यूज़ करेंगे, डेटा को सेंड करेंगे, रिसीव करेंगे, तो उस टाइम तो बैटरी तो डिक्रीज होगा ही। तो अगर आप इसमें वर्डपैड यूज़ करेंगे, इसमें अगर वीडियो प्ले करेंगे, तो ऑब्वियसली चार से पाँच घंटा तक बैटरी बैकअप में चला जाएगा। तो अगर आप इंटरनेट यूज़ करेंगे, वीडियो देखेंगे, वर्डपैड यूज़ करेंगे, मतलब कॉन्टिन्यूसली अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो ऑब्वियसली दो से तीन घंटा तक चलेगा, एकदम गारंटेड है। एंड अगर आप इसको नॉर्मल यूज़ करेंगे, मतलब एकदम नॉर्मल एकदम, तो उस टाइम में छः घंटा तक चल सकता है। तो मैं इसको यूज़ किया तो इसको चार्ज करने में जो मुझे सबसे अच्छा लगा है, एक घंटा दस मिनट में zero to hundred full charge हो जाता है, जो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। लेकिन दोस्तों इसमें एक ख़राब जो मुझे लगा है वो है यहाँ पे जो की है, यहाँ पे आप देख पा रहे हो बहुत ही बड़ा बड़ा की दिया गया है। यहाँ पे इसका जो वीथ है बहुत ही बड़ा है, लेकिन इसका जो हाइट है छोटा है। हाइट तो ज़्यादा देना चाहिए वीथ के मामले में। तो इसके बाद इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर, फेस अनलॉक सब कुछ दिया गया है, लेकिन इसका जो वेब कैम है ख़राब है। तो इसमें फेस अनलॉक का क्या देने का क्या फ़ायदा है। तो ओवरऑल इसका अगर परफॉर्मेंस के ऊपर बात करें तो ऑब्वियसली परफॉर्मेंस के लिए laptop बेस्ट है। तो अगर इसको आप ऑफिस वर्क के लिए लेना चाहते हो तो ऑब्वियसली ये laptop बेस्ट है, क्योंकि इसमें आपको इंटेल का आई थ्री का चिपसेट आपको देखने को मिलेगा जो कि बहुत ही अच्छा है। एंड इसके साथ साथ ही इंटीग्रेटेड इंटेल का फोर जी बी ग्राफिक्स आपको देखने को मिलेगा जो कि बहुत ही अच्छा है। एंड इसके साथ साथ ही इसमें जो हाइपर कूलिंग टेक्नोलॉजी है वो भी बहुत ही अच्छा है। अगर आप कोई भी laptop लेते हो उसमें अगर आई फाइव भी होगा, एस एस डी भी होगा, सब कुछ होगा, अगर उसमें कूलिंग टेक्नोलॉजी अच्छा नहीं होगा तो उस टाइम laptop का कोई भी परफॉर्मेंस आपको अच्छा नहीं देखने को मिलेगा। एंड इसका जो सबसे अच्छा जो मुझे लगा है बेजल, यहाँ पे आप देख पा रहे हो बेजल बहुत ही छोटा है। इस प्राइस रेंज में मुझे जो लगता है इस प्राइस रेंज में आपको इतना छोटा बेजल आपको देखने को नहीं मिलेगा, जो कि मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। एंड यहाँ पे आपको कोई भी डेडिकेटेड पावर बटन आपको देखने को नहीं मिलेगा, मतलब एच पी डेल में जो होता है अलग से यहाँ पे एक पावर बटन दिया जाता है, लेकिन यहाँ पे आप देख पाएंगे यहाँ पे कीबोर्ड में ही आपको पावर बटन दिया जाता है, जो मुझे बहुत ही अच्छा लगा है। एंड इसका और एक जो अच्छा मुझे लगा है इसका साउंड क्वालिटी, ऑब्वियसली इसका जो साउंड क्वालिटी है बहुत ही ज़्यादा एंड मस्त है।
क्योंकि अगर इसको कोई भी सरफेस के ऊपर रख के अगर आप साउंड को टेस्ट करेंगे तो उस टाइम आपका जो साउंड का क्वालिटी है वो दुगना हो जाएगा। बहुत ही अच्छा है। इसमें जो स्पीकर है ना, ओबियसली इसका जो स्पीकर है बहुत ही बेस है, मतलब बेस बास जो भी आप बोलते हो। एंड इसमें जो सबसे अच्छा वो जो मुझे लगा है, ये मैंने ऑफर में लिया हूँ। तो ASUS का एक ऑफर चल रहा है, एक रुपीज़ कम हंड्रेड रुपीज़ में आपको एक साल के लिए एक्स्ट्रा वारंटी भी देखने को मिलेगा। एंड अगर आप थाउजेंड रुपीज़ खर्चा करेंगे तो उस टाइम आपको दो साल के लिए एक्स्ट्रा वारंटी मिल जाएगा, जो कि बहुत ही अच्छा है। तो अगर इसको आप नॉर्मल डेज में मतलब रेगुलर प्राइस में खरीदना चाहते हो तो उस टाइम आपको thirteen hundred and four thousand three hundred रुपया में आपको वो दोनों पैक मिल जाएगा, मतलब एक साल के लिए एक्स्ट्रा वारंटी एंड दो साल के लिए एक्स्ट्रा वारंटी। तो ऑब्वियसली ये भी मुझे अच्छा लगा है। एंड इसमें जो ख़राब मुझे लगा है वो है S S D one twenty eight G B नहीं देना चाहिए था, क्योंकि अभी के टाइम में जो भी लैपटॉप आता है उसमें सब two fifty six G B दे देता है। तो इस लैपटॉप में वन ट्वेंटी जी बी है। तो अगर आप इसी प्राइस रेंज में मतलब फोर्टी वन थाउजेंड में आप कोई भी लैपटॉप को सर्च करेंगे ना, वन टी बी हार्ड डिस्क आपको मिलेगा इसी कॉन्फ़िगरेशन में, मैं दावा करके बोल सकता हूँ। तो ऑब्वियसली इस प्राइस रेंज में अगर आपका बजट ज़्यादा है तो इसका हायर वर्जन भी ले सकते हो। इसका जो हायर वर्जन का प्राइस है वो है फोर्टी नाइन थाउजेंड, तो ऑब्वियसली वो भी ले सकते हो। उसका जो एस एस डी देखने को मिलेगा वो है two fifty six G B and Intel i three eleven generation and उसके साथ साथ ही आपको one T B hard disk भी देखने को मिलेगा। एंड वहाँ पे आपको eight G B RAM, thirty two hundred megahertz का रैम आपको देखने को मिलेगा एंड दो, दो स्टिक में आपको देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही अच्छा है। तो आपका मन में एक क्वेश्चन होगा कि दो स्टिक अच्छा है कि एक स्टिक? तो मैं आपको बोलना चाहूँगा अगर आप दो स्टिक यूज़ करेंगे तो उस टाइम अगर एक स्टिक ख़राब हो जाएगा तो उस टाइम आपका और एक स्टिक अच्छा रहेगा। तो अगर आप एक ही स्टिक मतलब एट जी बी एक ही स्टिक यूज़ करेंगे तो उस टाइम अगर एट जी बी ख़राब हो जाएगा तो पूरा रैम बर्बाद हो जाएगा। तो इसलिए मैं जो सजेस्ट करता हूँ तो उस टाइम आप दो स्टिक मतलब फोर फोर करके ले लीजिए। तो इसके ऊपर भी मैं और एक ब्रीफ वीडियो बना देंगे, तो ऑब्वियसली मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए। तो मैं ऐसा ही हेल्प करता हूँ। तो मेरा वीडियो अच्छा लगता है आपको तो ऑब्वियसली इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए। तो इस लैपटॉप का जो मुझे लगा है तो हंड्रेड में हम एट्टी दे देंगे, क्योंकि इसका जो ट्वेंटी जो परसेंट बचा हुआ है तो इसका जो वेब कैम है उसमें बाद हो जाएगा। लेकिन दोस्तों लैपटॉप में जो भी वेब कैम दिया जाता है तो उसका जो पिक्चर क्वालिटी है वो तो समान नहीं होगा डीएसएलआर के पिक्चर से। तो ऑब्वियसली लैपटॉप में जो भी वेब कैम रहता है तो वो ठीक ठाक ही रहता है, तो उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन दोस्तों इस लैपटॉप में ऑब्वियसली वेब कैम अच्छा होना चाहिए था, जो मुझे लगा है। तो दोस्तों ये तो गया हार्डवेयर वाला पार्ट, तो आप बात कर लेते हैं सॉफ्टवेयर वाला पार्ट के ऊपर। तो यहाँ पे इस लैपटॉप में जो सॉफ्टवेयर जो है वो बहुत ही अच्छा ऑप्टिमाइज्ड है। तो इसमें जो यूज़ किया गया है वो है Windows ten home version and इसके साथ साथ ही आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का एक स्टूडेंट एंड होम वर्जन आपको ऑब्वियसली देखने को मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब इसमें प्री इंस्टॉल एक original Windows 10 and Microsoft Office दिया गया है। एंड इसके साथ साथ ही इसमें और एक भी सॉफ्टवेयर है जो है माई ASUS. तो इस जो सॉफ्टवेयर है बहुत ही अच्छा है, इस एप्लीकेशन में आप पूरा कस्टमाइज कर सकते हो इस लैपटॉप को। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो इस माई ASUS का कस्टमाइजेशन टैब के अंदर मैं आया हूँ। एंड यहाँ पे आप देख पा रहे हो बैटरी हेल्थ चार्जिंग, तो इसके वजह से आप जो बैटरी का जो चार्जिंग साइकिल है उसको आप इंक्रीज कर सकते हो। तो यहाँ पे बैलेंस मोड है, ये रिकमेंडेड है। एंड इसके साथ साथ ही यहाँ पे है फुल कैपेसिटी मोड, मतलब इसको अगर फुल कैपेसिटी मोड कर देंगे तो उस टाइम आपका जो बैटरी है पूरा हंड्रेड परसेंट तक चार्ज हो पाएगा। एंड इसके साथ साथ ही अगर बैलेंस मोड के ऊपर बात करें तो बैलेंस मोड में क्या होगा, आपका जो बैटरी है आप जिस टाइम आपका लैपटॉप को चार्ज करेंगे तो उस टाइम आपका लैपटॉप का जो बैटरी है वो एट्टी परसेंट तक चार्ज हो पाएगा। And maximum life span mode में आप रखेंगे तो उस टाइम आपका जो बैटरी है वो सिक्सटी परसेंट तक चार्ज होगा एंड उसके बाद वो चार्जिंग डिस्कनेक्ट हो जाएगा। एंड उस टाइम आपका जो भी एसी पावर एडाप्टर है उससे ही आपका लैपटॉप चलेगा। तो ये बहुत ही अच्छा मुझे लगा है। एंड इसके साथ साथ ही यहाँ पे आप देख पाएंगे यहाँ पे विजुअल इफेक्ट भी है। तो यहाँ पे बहुत सारे मोड्स है। यहाँ पे अगर नॉर्मल मोड्स में रखेंगे तो इसका जो डिस्प्ले का कलर है नॉर्मल रहेगा। इसके बाद यहाँ पे विविड एंड इसके बाद यहाँ पे मैनुअल। तो अगर मैनुअल में सेट करेंगे तो यहाँ पे आप कलर चूज़ कर पाएंगे कि कौन सा कलर में आपका डिस्प्ले रहेगा। तो cool light and blue light and यहाँ पे रेड लाइट है। तो अगर इसको आप सेट करेंगे तो ऐसा अलग-अलग मोड्स है विजुअल के लिए। तो दोस्तों ये मुझे बहुत ही अच्छा है, T R U two live जो फीचर्स है इसमें दिया गया है बहुत ही अच्छा है। तो इसके बाद अगर कनेक्टिविटी के ऊपर बात करें तो यहाँ पे आपको टास्क फास्ट आपको देखने को मिलेगा। इससे क्या होगा, आपका जो भी वायरलेस नेटवर्क है एंड इसके साथ साथ ही मल्टीमीडिया जो स्ट्रीमिंग है, गेमिंग है, वो और भी अच्छा तरीके से आप कर पाएंगे। एंड इसके साथ साथ ही यहाँ पे आपको वाईफाई स्मार्ट कनेक्ट भी देखने को मिलेगा, मतलब इसको ऑन कर देंगे तो उस टाइम जो भी नेटवर्क अवेलेबल है उसको ऑब्वियसली सीमलेसली कनेक्ट कर लेगा। तो देखते हैं इस लैपटॉप को यूज़ करते हुए क्या होता है, क्या चलता है, ख़राब हो जाता है कि नहीं, तो जो भी है नसीब में। तो थैंक यू मेरे वीडियो को देखने के लिए। ऑब्वियसली आप मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।